हेलो एवरीवन, आपके हिसाब से अगर एक स्पा थेरेपिस्ट फ्रीलांसिंग में काम करता है तो उसको कितने क्लाइंट दिन में करने चाहिए और उससे कितना अर्निंग हो सकता है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो बेसिकली क्या है कि हम कई बार ये सोचते हैं कि यार ज़्यादा क्लाइंट करेंगे तो ज़्यादा पैसा आएगा और कम क्लाइंट करेंगे तो कम पैसा आएगा। तो स्पा थेरेपी में ये चीज़ एप्लीकेबल नहीं है और स्पेशली अगर आप फ्रीलांसर स्पा थेरेपिस्ट की तरह काम कर रहे हैं तो इसका एक फॉर्मूला है जो हम हमारे स्टूडेंट्स को बताते हैं, तो मुझे लगा इसको इस तरीके से यहाँ पर शेयर करना चाहिए। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल कि जो अगर समझिए कि आप एक क्लाइंट है और जहाँ पर आपने इनिशियल चार्ज रखा कि फाइव हंड्रेड रुपीज़, राइट, तो हम इनिशियली आपको सिर्फ बोलते हैं कि दो क्लाइंट आप दिन का करें, इससे ज़्यादा ना करें। इसके पीछे वजह यह है कि अगर आप खुद रिलैक्स नहीं हैं तो आप सामने वाले को कैसे रिलैक्स करेंगे। तो दो क्लाइंट की जब बात आती है तो यानी कि दो क्लाइंट हैं, यानी कि 500 एंड 500, यानी कि पर डे आपने थाउजेंड रुपीज़ अर्न किया और एक महीने में आपने थर्टी थाउजेंड रुपीज़ अर्न किया। तो उसमें एक नेक्स्ट लेवल पे एक दूसरा फॉर्मूला आता है कि आपको 60 क्लाइंट, यानी कि महीने में जब दो क्लाइंट कर रहे हैं तो पर मंथ पर डे में दो क्लाइंट कर रहे हैं तो महीने में आपके 60 क्लाइंट हो जाते हैं। अब सवाल यह आ जाता है कि 60 क्लाइंट आपने कर लिए तो अगले महीने दूसरे 60 क्लाइंट ढूंढने की जरूरत पड़ेगी, अगले महीने तीसरे 60 क्लाइंट ढूंढने की जरूरत पड़ेगी। बट ऐसा नहीं है। ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि हम हमारी ट्रेनिंग में आपको बताते हैं कि कैसे जो स्वीडिश मसाज है या डीप टिश्यू मसाज है उसका शेड्यूलिंग क्या होता है। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल. अगर मैं सिर्फ जनरली बात कर रहा हूं, अगर हम ये भी बोले कि किसी क्लाइंट को कि आपको मंथ में एक बार मसाज करना ज़रूरी है, तो इसका मतलब ये हुआ कि वही 60 क्लाइंट जो आपने पहले महीने में किए थे, नेक्स्ट मंथ में भी वही 60 क्लाइंट आपके पास आएंगे। अब ऐसा हो सकता है कि कुछ क्लाइंट उसमें से ना बुलाएं, लेकिन ऐसा भी होगा कि कुछ क्लाइंट शायद दो से तीन बार आपको बुलाएं। तो हम हमेशा ये बोलते हैं कि आपको दो क्लाइंट से ज़्यादा नहीं करने हैं और ये दो क्लाइंट के हिसाब से आप 10 लाख रुपए तक का अर्निंग कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं कि वो एक अलग फार्मूला है जो मैं आपको एक अलग वीडियो में बताने वाला हूं। बट यहां तक अगर आप, आपको ये फार्मूला समझ में आ गया है तो प्लीज़ नीचे टाइप करें अंडरस्टूड। एंड अगर इससे रिलेटेड कोई भी सवाल है, इस फार्मूले से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट्स में पूछें। Thank you so much. Doctor Munish Sharma signing off.